नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं, जो शायद आपको चौका दे, आपके दांतों की सेहत और आपके दिल की सेहत का आपस में क्या कनेक्शन है? जी हाँ, चलिए बात करते हैं बेसिक्स की. हर बार जब आप अपने दांत ब्रश करते हैं, और अगर आप इसे सही तरीके से नहीं करते हैं, या आपके मसूडे पहले से ही खराब हैं, तो आपके मसूडों से खून निकल सकता है. बहुतों को ये नॉर्मल लगता है, लेकिन यहीं से चीजें दिल्चस्प होने लगती हैं. आपके मसूडों से बैक्टीरिया आपके खून में मिल सकते हैं और सीधे आपके दिल तक पहुँच सकते हैं. अब जब ये बैक्टीरिया आपके दिल तक पहुँच जाते हैं, तो वे इंफ्लमेशन पैदा कर सकते हैं. ये क कर सकता है जिससे अथिरोस्क्लेरोसिस होता है जो दिल की बीमारी का एक बड़ा कारण है है ना चौकाने वाली बात लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये कितना कॉमन है तो स्टडी से पता चला है कि जिन लोगों को मसूरों की बीमारी होती है उनमें हार्ट अटाक, स्ट्रोक या दूसरी गंभीर कार्डियोवैस्किलर इवेंट्स होने की संभावना दो से तीन गुना ज्यादा होती है ये काफी बड़ा इंक्रेस है जो बताता है कि अच्छी डेंटल हाईजीन कितनी जरूरी है न सिर्फ एक खूबसूरत मुस्कान के लिए बलकि एक स्वस्थ दिल के लिए भी तो आप खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या कर सकते हैं सबसे पहले ये पक्का करें कि आप नियमित रूप से ब्रशिंग और फ्लॉसिंग कर रहे हैं सही डेंटल केर ही आपकी पहली सुरक्षा है अपने डेंटिस्ट के रेगिलर चेकप्स को कम मत समझे वे प्रॉब्लम्स को गंभीर होने से पहले ही पकड़ सकते हैं और याद रखिए आपकी लाइफस्टाइल चॉइस भी एक बड़ा रोल अदा करती हैं एक बैलन्स डायेट खाना टुबैको से दूर रहना और स्ट्रेस को मैनेज करना ये सभी फैक्टर्स हैं जो आपके ड इंटल हाईजीन का ध्यान रखें शायद ये सबसे आसान काम है जो आप अपने दिल के लिए कर सकते हैं देखने के लिए शुक्रिया स्वस्थ रहें और मुस्कुराते रहें अपने दांतों और अपने दिल दोनों के लिए